बाघ बना गर्भवती गाय का बच्चा। एक घना जंगल था। जंगल में कई सारे जानवर रहते थे। जंगल का राजा शेर और शेरनी बहुत ही दयालु और नेक दिल के थे। और शेरनी की एक दोस्त थी गाय, जिसका नाम था गौरी। गौरी गर्भवती थी, उसका अपना कोई नहीं था। शेर और शेरनी गौरी से बहुत प्यार करते थे। वो गौरी का बहुत ख्याल भी रखते थे। शेर और शेरनी का एक बेटा था सिम्बा। सिम्बा और गौरी एक साथ काफी वक्त बिताते थे।
अरे गौरी मासी, चलो ना जंगल में घूमने चलते हैं।
अरे सिम्बा, अभी नहीं, अभी शाम होने वाली है। जंगल में घूमना ठीक नहीं। अगर शेरनी को पता चल गया तो वो गुस्सा करेंगी। कि तभी वहां शेरनी आती है। अरे दोनों के बीच में क्या बातें हो रही हैं?
देखो ना माँ, मासी को जंगल घूमने के लिए कह रहा हूँ तो वो मना कर रही हैं।
अरे नहीं सिम्बा, ये कोई वक्त नहीं है जंगल घूमने का, समझे?
पर माँ।
कहा ना नहीं, वैसे भी तुम दिन ब दिन बहुत जिद्दी होते जा रहे हो। अब चलो गुफा में। यूं शेरनी सिम्बा को डांटकर वहां से चली जाती है। सिम्बा उदास हो जाता है और सिम्बा को उदास देखकर गौरी कहती है, देखो सिम्बा, उदास मत हो, कल सुबह मैं तुम्हें अच्छी सी जगह ले जाऊंगी जिसे देखकर तुम बहुत खुश हो जाओगे।
सच में मासी? तब तो बड़ा मजा आएगा।
अगले दिन सिम्बा और गौरी जंगल में घूमने निकलते हैं। सिम्बा बहुत खुश था, वो चलता कूदता मजे कर रहा था। अरे बेटा सिम्बा, संभाल कर, चोट लग जाएगी।
<laughs> मासी मुझे कुछ नहीं होगा, देखो कितना मजा आ रहा है।
सिम्बा बहुत खुश था। वो भागते भागते गौरी से कुछ आगे चला जाता है और वहीं झाड़ियों में छिपे बाघ की नजर सिम्बा पर पड़ती है।
अरे वाह, शेरनी का बच्चा, इसे खाकर तो बड़ा मजा आएगा। मौका भी है, दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं दे रहा और ना ही शेर और शेरनी आसपास है।
ये सोचकर बाघ एकदम से सिम्बा के सामने आता है। सिम्बा बाघ को देखकर डर जाता है और सहम भी जाता है। बाघ सिम्बा पर हमला करने ही वाला था कि गौरी वहां आ जाती है और बाघ को रोकते हुए कहती है, अरे ओ बाघ, वहीं रुक जा, अगर एक भी कदम आगे बढ़ाया तो तेरी खैर नहीं। गौरी, तेरी ये हिम्मत कि तुम मुझे धमकी दे रही है। एक काम करता हूँ, मैं पहले तुझे ही मार डालता हूँ, फिर इस सिम्बा को देखूंगा। बाघ, अगर ये बात शेर को पता चल गई तो तेरी खैर नहीं। बाघ ये सुनकर गुस्से में आग बबूला हो जाता है और वो गौरी पर टूट पड़ता है। गौरी भी बिना सोचे समझे उससे भिड़ जाती है। गौरी अपने सींग से बाघ पर हमला करती ही रहती है और वहीं बाघ अपने नुकीले पंजों से। दोनों के बीच काफी देर तक लड़ाई होती रही। गर्भवती होने के कारण गौरी थक जाती है कि तभी उधर से शेर को आते देख बाघ वहां से भाग जाता है। गौरी बहुत घायल हो चुकी थी। सिम्बा गौरी को देखकर रो रहा था। शेर गौरी और सिम्बा के पास आता है। सिम्बा सारी बात शेर को बताता है।
उस बाघ की ये मजाल की उसने तुम दोनों पर हमला करने की कोशिश की, मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। गौरी बहन, तुम ठीक तो हो ना? अगर आज तुम नहीं होती तो पता नहीं सिम्बा का क्या होता। मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। शेर तुरंत उल्लू वैद को बुलाता है। गौरी के जख्मों का इलाज कराता है। कुछ ही दिनों में गौरी ठीक हो जाती है। एक दिन जंगल में गौरी घास चर रही थी, तभी उसे किसी के रोने की आवाज आती है। अरे ये कौन है? ये तो किसी बच्चे के रोने की आवाज लगती है। गौरी आवाज की तरफ बढ़ती है तो वो देखती है कि कांटों की जाल में एक बाघ का बच्चा फंसा हुआ था और वो रो रहा था। अरे बेटा, घबराओ मत, तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं अभी तुम्हें झाड़ियों से निकालती हूँ। गौरी उस बच्चे को जाल से बाहर निकालती है। बेटा, कौन हो तुम और यहाँ कैसे आए? मुझे बहुत भूख लग रही है, मेरे पिताजी अब तक नहीं आए। मैं उन्हें ढूंढते हुए निकला और इन झाड़ियों में फंस गया। मुझे बहुत भूख लगी है। बच्चे को भूख से तड़पता देखकर गौरी उसे अपना दूध पिलाती है और इसी बीच बाघ वहां आ जाता है। ये वही बाघ था जिसने सिम्बा पर हमला किया था। अरे वाह गौरी, पिछली बार तो तू मुझसे बच गई थी, पर अब नहीं। तेरे लिए अच्छा यही होगा कि तू मेरे बच्चे को छोड़ दे। बाघ का बच्चा अपने पिता को देखकर एकदम से उसके पास जाकर लिपट जाता है और उसे सारी बात बताता है। ये सुनकर बाघ शर्मिंदा होता है और गौरी से कहता है, गौरी मुझे माफ कर दे, मैंने सोचा कि मुझसे बदला लेने के लिए तू मेरे बच्चे को नुकसान पहुंचा रही है। कोई बात नहीं, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, यही काफी है। गौरी यूं बोल ही रही थी कि शेर वहां आता है और वो बाघ को देखकर गुस्से में कहता है, मैं कब से तुझे ढूंढ रहा था, तेरी हिम्मत कैसे हुई गौरी पर हमला करने की? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। शेर बाघ पर हमला करने ही वाला था कि गौरी शेर को रोकते हुए कहती है, महाराज, बाघ को अपनी गलती का एहसास हो गया है, उसे माफ कर दीजिए। अगर उसे कुछ हो गया तो उसका बच्चा अनाथ हो जाएगा। ये सुनकर शेर शांत हो जाता है और वहां से चला जाता है। उस दिन से बाघ का बच्चा गौरी को अपनी माँ समझने लगा। गौरी भी बाघ के बच्चे को अपना बच्चा समझने लगी और खुशी खुशी जीवन गुजारने लगी।
चतुर बंदर, सफेद शेर और जादुई मटका। जंगल का कोई राजा नहीं था, ना किसी का हुक्म और ना किसी की गुलामी। सारे जानवर आपस में मिलजुल कर खुशी से रहते थे, पर उनकी खुशी ज्यादा दिन टिक नहीं पाई। एक दिन कहीं से एक जादुई शक्तियों वाला और ताकतवर सफेद शेर जंगल में आता है। जानवर एक जगह पर बातें कर रहे थे कि तभी वो सारे जानवरों से कहता है,
सुनो जंगल वासियों, आज से मैं तुम्हारा राजा और भगवान हूं समझो। इसलिए तुम सबको मेरी बात माननी ही पड़ेगी, मेरी पूजा करनी ही पड़ेगी।
क्यों हम तुम्हारी बात माने और हम तुम्हें अपना राजा मानने से इनकार करते हैं? वैसे भी हमारे जंगल को किसी राजा की कोई जरूरत नहीं है। हिरन के साथ साथ बाकी के जानवर भी सफेद शेर को राजा मानने से इनकार करते हैं। तब सफेद शेर को बहुत ही गुस्सा आता है। वो अपनी जादू से आग बरसाने लगता है और हिरन को तो एक चूहा ही बना देता है। सफेद शेर का ये रूप देखकर बाकी के जानवर घबरा जाते हैं। बेचारे जानवर सफेद शेर को अपना राजा मानने लगते हैं, पर शेर राजा बनकर प्रजा की रक्षा नहीं कर रहा था, बल्कि उन पर हुक्म फरमा रहा था। उनकी जरा सी गलती पर उनकी जान ले रहा था। सफेद शेर का आतंक दिन ब दिन जंगल में बढ़ता ही जा रहा था। जो जंगल हंसी खुशी से रहता था, वहां अब सन्नाटा छाया हुआ था। सारे जानवर मुरझा गए थे। ऐसे में एक दिन बंदर मटका लेकर जंगल वापस आता है। जंगल में आते ही वो सोचता है,
अरे, ये जंगल में इतना सन्नाटा क्यों छाया हुआ है? लगता है कुछ गलत हुआ है जंगल के साथ। पर क्या बात है, कोई भी नहीं दिख रहा है।
बंदर सोचते सोचते अपने घर की तरफ जाने लगता है कि तभी उसे रास्ते में सुअर दिखाई देता है। तब सुअर से पूछने पर सुअर बंदर को सफेद शेर की बात बताता है और वो वहां से चला जाता है। बंदर सोच में डूब जाता है कि तभी वहां सफेद शेर दहाड़ मारते हुए आता है। बंदर को देखते ही शेर गुस्से से कहता है,
तुम कौन हो? कभी देखा तो नहीं तुम्हें इस जंगल में। कहाँ से आए हो तुम?
महाराज, मैं काम की वजह से कुछ दिन जंगल से बाहर गया था। वैसे मुझे आपके बारे में सब पता है। महाराज, मैं आपके दोपहर के खाने के लिए मटका बिरयानी बना रहा हूँ। मेरे घर आकर मटका बिरयानी का स्वाद लीजिए।
मटका बिरयानी की बात सुनते ही शेर के मुंह से लार टपकने लगती है। वो बहुत ही खुश हो जाता है और बंदर की बात मानकर वहां से चला जाता है। तब बंदर मन ही मन सोचता है,
बाप रे, मैं तो पल भर के लिए डर ही गया था। इस सफेद शेर से हम ताकत से नहीं जीत सकते, पर अपना दिमाग चलाकर उसे फंसाकर जरूर हरा सकते हैं। अब मटका बिरयानी का बहाना बना ही लिया है तो सफेद शेर को खिला ही देते हैं मटका बिरयानी।
बंदर के दिमाग में सफेद शेर को सबक सिखाने का आइडिया आता है। बंदर मटका बिरयानी बनाकर सफेद शेर का इंतजार करता रहता है। सफेद शेर आते ही बिरयानी की सुगंध से खुश हो जाता है और कहता है,
अरे बंदर, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मटका बिरयानी से। खुशबू से ही बड़ी भूख लग गई है। चलो चलो जल्दी से मटका बिरयानी दे दो मुझे।
महाराज, ये मटका बिरयानी ऐसे नहीं खाई जाती, डायरेक्ट मटके से ही खाई जाती है। वो दरअसल मेरा मटका कोई मामूली मटका नहीं है, वो एक जादुई मटका है और उसमें बनी हुई चीजें भी जादुई रहती है।
तब तो सफेद शेर ना आगे देखता है और ना पीछे, मटका बिरयानी पर टूट पड़ता है। शेर मटका बिरयानी खाने के लिए अपना सर मटके के अंदर डालता है तो वहाँ बिरयानी की जगह चूहे मिलते हैं। दरअसल बंदर ने अलग ही मटके में बिरयानी बनाई थी। चूहों से बचने के लिए सफेद शेर अपना सर बाहर निकालने की कोशिश करता है, पर वो अपना सर बाहर नहीं निकाल पाता। चूहे शेर के चेहरे को काटने लगते हैं। तब सफेद शेर चिल्लाते हुए कहता है,
अरे बंदर, बिरयानी के नाम से ये चूहे कैसे? ये तो मुझे काट रहे हैं। अरे मुझे बाहर निकालो बंदर, प्लीज मुझे बचा लो।
<laughs> क्यों राजा साहब, तुम्हें तो बड़ा शौक है ना जानवरों को चूहे बनाने का, अब भुगतो अपने किए की सजा।
सफेद शेर चिल्लाते रहता है। तब बाकी के जानवर वहां आते हैं। शेर की ऐसी हालत देखकर वो भी खुश हो जाते हैं। इस तरह से सफेद शेर वही तड़प तड़प कर मर जाता है और फिर से एक बार जंगल किसी की गुलामी से मुक्त हो जाता है। फिर से सारे जानवर बिना किसी राजा के खुशी से रहने लगते हैं।